Hello friends, peppermint oil काफ़ी चर्चे में है hair fall control करने में, hair growth में। कई वीडियोस में दावा किया जाता है कि ये 90 डेज में हेयर रीग्रो करवाता है, तो किसी वीडियोस में 60 डेज की बात करते हैं, तो किसी वीडियोस में 30 डेज की बात करते हैं। कहीं तो यहाँ तक भी बताया जा रहा है कि ये minoxidil जितना काम करता है, minoxidil से बेटर है, minoxidil का बाप है। अब इन सब बातों में कितनी सच्चाई है, क्या वाकई ही Peppermint Oil से hair fall कंट्रोल होता है, न्यू रीग्रोथ होता है कि नहीं होता है, सब कुछ डिटेल्स में डिस्कस करेंगे विथ फैक्ट्स एंड लॉजिक। तो फ्रेंड्स, जैसे कि आपको पता है मेरे चैनल का नाम है Genuine Tips, तो यहाँ पर जो भी मैं डिस्कस करूंगा एकदम लॉजिकली फैक्ट्स के साथ बात करूंगा, क्योंकि डायरेक्टली अगर मैं बोल देता हूँ कि Peppermint Oil लगाने से hair fall कंट्रोल होता है, न्यू हेयर रीग्रो होता है, तो आप मुझसे पूछेंगे भाई किस बेस पे बात कर रहे हो। और अगर मैं डायरेक्टली बोल देता हूँ कि भाई ये ना hair fall कंट्रोल करेगा ना हेयर रीग्रो करवाएगा, तो आप अगेन बोलेंगे कि कई रिसर्च में तो बताया जा रहा है ये इससे रीग्रो होता है, तो आप कैसे मना कर रहे हो, राइट। तो सबसे पहले हम जानेंगे कि hair fall का कारण क्या है, तभी फिर हम रिलेट कर पाएंगे कि क्या वाकई Peppermint Oil उन रीजन पे वर्क करता है कि नहीं करता है। तो फ्रेंड्स, किसी भी कारणवश जो भी एक्स वाई जी रीजन हो, अगर हेयर रूट तक हेयर को अगर न्यूट्रिएंट्स नहीं मिल पाता है तो Hair Fall होता है। जैसे जीने के लिए हमें खाना चाहिए, वैसे हेयर को खाना चाहिए, न्यूट्रिएंट्स चाहिए। अब इस चीज में 95% जो अफेक्ट करता है, जो इम्पैक्ट करता है, वो जेनेटिकली इम्पैक्ट करता है डीएचटी हार्मोन की वजह से, जो हेयर रूट तक ब्लड सर्कुलेशन को होने नहीं देता है, जिस वजह से ब्लड के माध्यम से जो न्यूट्रिएंट्स हेयर तक पहुंचना चाहिए वो पहुंच नहीं पाता है और हमें बाल्डनेस होता है, जो कि यहाँ पर जेनेटिक hair loss में ये जो एरिया है, इस एरिया में हेयर थिनिंग होता है, गंजापन दिखने लगता है, जबकि साइड में और पीछे घना रहता है। दूसरा जो रीजन है वो है लैक ऑफ न्यूट्रिएंट्स। आपके हेयर को जो भी न्यूट्रिएंट्स चाहिए अगर वो आपके डाइट से नहीं मिल पाता है तो फिर Hair Fall होता है। चाहे आप भरपेट खाना खा रहे हैं, लेकिन अगर वो डाइट में amino acids, biotin, omega three fatty acid, zinc, iron, vitamin C, vitamin E, vitamin D, ये सब नहीं है, नहीं मिल पा रहा, तो लैक ऑफ न्यूट्रिएंट्स की वजह से Hair Fall होता है। तीसरा जो कि टेम्पोरेरी है, जैसे कि शरीर में कोई भी चेंजेस आए, कोई भी बदलाव हो, कोई भी बीमारी हो, तो उसका सबसे पहले असर हेयर पे होता है। आप अगर बार बार बीमार पड़ते हैं, sudden weight gain, sudden weight loss, indigestion, constipation, gas, acidity, stress, then lack of sleep, अनिंद्रा, इन सब के कारण की वजह से भी Hair Fall होता है, जो कि टेम्पोररी है। मतलब उनमें अगर आप कंट्रोल कर लेते हैं तो ऑटोमेटिकली Hair Fall कंट्रोल हो जाएगा। अब हम देखेंगे ये जो रीजन मैंने बताया कि इस रीजन में Peppermint Oil कहाँ पर काम करता है और क्या ये Hair Fall को कंट्रोल कर सकता है कि नहीं कर सकता है। तो सबसे पहले अगर हम न्यूट्रिएंट्स के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करते हैं तो Peppermint Oil में ना तो अमीनो एसिड्स है, ना बायोटिन है, ना ओमेगा थ्री फैटी एसिड्स है, ना जिंक है, ना आयरन है, ना विटामिन सी, ना विटामिन डी, ना विटामिन ई। तो ये सारे न्यूट्रिएंट्स इसमें नहीं है। तो अगर आप न्यूट्रिएंट्स पहुंचाने के हिसाब से, पर्पस से अगर ये ऑयल लगाते हैं तो कोई काम का नहीं है, आपका Hair Fall कंट्रोल नहीं होता है।
अब बात करते हैं जेनेटिक hair loss के हिसाब से, डीएचटी के हिसाब से। तो Peppermint Oil में ऐसा कोई इंग्रेडिएंट्स नहीं है, कुछ भी नहीं है जिससे कि ये डीएचटी को ब्लॉक कर सके। हाँ, इसमें मेंथॉल है जो कूलिंग इफेक्ट देता है, जो कूलिंग सेंसेशन फील करवाता है, जिस वजह से माइनर ब्लड सर्कुलेशन हो सकता है, लेकिन इतना भी ब्लड सर्कुलेशन नहीं होगा कि ये डीएचटी को ब्लॉक करे और ब्लड सर्कुलेशन को इम्प्रूव करके हेयर रूट तक न्यूट्रिएंट्स पहुंचा सके, इतना इफेक्टिव नहीं है। तो अगर आपको हेयर थिनिंग हो रहा है, यहाँ पर पैटर्न बाल्डनेस हो रहा है जो कि 95% हमें इफेक्ट करता है, इम्पैक्ट करता है, इन that case ये इफेक्टिव नहीं है। अब बात करते हैं अगर आपको stress, migraine, lack of sleep है, इन that case की वजह से अगर Hair Fall हो रहा है तो ये इफेक्टिव है, काम कर सकता है, ये आपका स्ट्रेस लेवल कम कर सकता है, नींद आ सकती है अच्छे से, माइग्रेन, सर दर्द वगैरह हो रहा है तो इन that case ये दर्द को कम कर सकता है और इन that case आपका Hair Fall कंट्रोल कर सकता है। लेकिन ये सिर्फ 5% प्रॉब्लम है, मेजॉरिटी जो लोगों को प्रॉब्लम है वो यहाँ पर खाली होता है, राइट, जो कि जेनेटिक hair loss केस में। तो इन शॉर्ट ये पैटर्न बाल्डनेस जो जेनेटिक hair loss है, डीएचटी के वजह से जो hair loss है, इन that case ये काम नहीं करता है। अब आते हैं पॉइंट ऑफ डिस्कशन, जहां पर मेजोरिटी लोग बोलेंगे, कुछ लोग बोलेंगे भाई ऐसा तो कई सारे रिसर्च में बताया गया, यूट्यूब वीडियो, गूगल में पोस्ट में बताया गया कि इसके ऊपर रिसर्च हुआ है और ये बताया गया है कि Peppermint Oil सक्सेसफुली काम करता है और इनफैक्ट ये minoxidil से ज़्यादा इफेक्टिव है। तो इस बात पे भी अपन डिस्कस कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स, जैसे कि आपको पता है जितनी भी कंपनियां हैं हेयर प्रोडक्ट्स बना रही है, स्किन प्रोडक्ट्स, राइट, ये सब तो फ्री में समाज सेवा नहीं कर रहे हैं, ये लोग बिजनेस कर रहे हैं, राइट, प्रोडक्ट बना रहे हैं ताकि इनका प्रोडक्ट जितना बनेगा बिकेगा उतना ही प्रॉफिट कमाएंगे। तो जैसे बड़े कंपनी अगर मैं बात करूं, इंटास है, देन डॉक्टर रेड्डी है, सिप्ला है, देन ग्लेनमार्क है, एल्केम है, टूशे वेलनेस है, मैन मैटर्स, मार्स, ट्राया और ऐसे कई सारे हेयर प्रोडक्ट्स जो बनाते हैं और अदर अदर प्रोडक्ट्स बनाते हैं। इन कंपनियों ने देखा होगा अपने कि minoxidil बनाया। बाकी नेचुरल की अगर बात करें तो रेडेंसिल, प्रोकेपिल वाले सीरम भी बना रहे हैं। ऐसा नहीं कि सिर्फ मेडिकेटेड ड्रग बेस्ड एलोपैथी बना रहे हैं, ये नेचुरल रिसोर्सेज वाले भी प्रोडक्ट बना रहे हैं, जैसे कि रेडेंसिल, प्रोकेपिल वाले सीरम भी बना रहे हैं, राइट। तो ये लोग Peppermint Oil क्यों नहीं बना रहे? क्या उनको इससे बिजनेस नहीं चाहिए? जब इतने सारे वाइड रेंज ऑफ प्रोडक्ट बना रहे हैं तो Peppermint Oil क्यों नहीं बना रहे? आप खुद सोचिए। बिकॉज क्लिनिकली ऐसा रिसर्च में कोई एविडेंस नहीं आया कि peppermint oil genetic hair loss में काम करता है। ऐसा कुछ नहीं होता तो ये बनाते हैं। अब जैसे कि अगर सीरम की बात करें तो ये फर्स्ट सेकंड स्टेज तक काम करता है, डिपेंड के कितना पोटेंसी है। जैसे रिडेंसिल का परसेंटेज, प्रोकेपिल का परसेंटेज कितना है, 3% है या 5% वो सीरम में है, उसके अकॉर्डिंग फर्स्ट सेकंड स्टेज तक ये काम कर सकता है। Minoxidil उससे ज्यादा थर्ड फोर्थ फिफ्थ स्टेज पे काम कर सकता है। तो ऐसे Peppermint Oil का कोई भी एविडेंस नहीं है। अब बात करते हैं, जैसे कि कुछ लोग बोलेंगे कि भाई रिसर्च में तो पाया गया है, यूट्यूब में कई सारे वीडियोस में सब क्लेम कर रहे हैं कि ये काम करता है, गूगल में कई सारे पोस्ट्स है। तो मैं आपको एक बात बता देता हूँ, कोई एक बंदा होगा जिनको टॉपिक चाहिए कि मुझे कुछ बनाना है, कुछ नई टॉपिक मिल रहा है, किसी एक ने मान के चलिए लिख दिया या फिर वीडियो बना दिया कि Peppermint Oil से हेयर ग्रो होता है।
अब अगर वो वीडियो या फिर वो पोस्ट अगर बहुत ज़्यादा वायरल हो, ट्रेंडिंग होता है, तो बाकी लोगों को भी एक टॉपिक मिल जाता है कि भाई ये ट्रेंडिंग टॉपिक है, इसमें भी अगर मैं बना लूँ तो मेरा व्यूज़ मिलेगा, सब कुछ होगा, राइट। तो उस हिसाब से बना लेते हैं। फिर होता यूँ है कि जब एक झूठ को हजारों लोग बोलते हैं तो फिर वो झूठ नहीं सच लगने लगता है, और वो जो पोस्ट वगैरह लिखते हैं या जो वीडियो बनाते हैं उसको सच्चाई डालने के लिए एक स्टेटमेंट ऐड कर देते हैं, जिससे कि हमें लगता है कि ये रियल फैक्ट है। वो स्टेटमेंट है एक यूनिवर्सिटी के अनुसार, ये एक्स वाई जी यूनिवर्सिटी में अध्ययन किया गया है और पाया गया है कि इससे hair fall कंट्रोल होता है, रीग्रो होता है। तो ये सेंटेंस ऐड करने से लोगों को लगता है कि हाँ फिर वाकई ये काम करता होगा। इसके अलावा आपको सोचिए, ये जो Peppermint Oil जो भी कंपनियां बना रही है, राइट, तो आप देखिए उसमें क्या लिखा हुआ रहता है, aroma therapy, right, joint pain, कहीं बॉडी पेन हो रहा है, रिलैक्सेशन चाहिए आपको, या फिर स्ट्रेस हो रहा है, ये सब कंट्रोल करने में ये इफेक्टिव है, राइट, ये सब बताया जाता है। अब ये तो नहीं लिखता कि hair fall कंट्रोल करने के लिए या फिर hair regrowth के लिए ये ऑयल बनाया गया है, ऐसा तो कोई लिखता नहीं, राइट। आप, आप फ्लिपकार्ट अमेजोन पर आराम से चेक कीजिए, देखिए हर एक में लिखा रहेगा अरोमा थेरेपी, ये सब वो सब। अब बात करते हैं उस टॉपिक पर जब लोग बोलते हैं कि भाई ये minoxidil का सब्सटीट्यूट है, minoxidil जितना काम करता है, इनफैक्ट कोई बोलता है कि minoxidil का बाप है, minoxidil से बेटर काम करता है। तो मेरा उनसे एक सवाल है, जैसे कि हम minoxidil लगाने के लिए बोलते हैं कि जहाँ पर आपको ग्रोथ चाहिए, जहाँ पर hair fall कंट्रोल करना है वहाँ पर ही लगाना है, इसके अलावा कहीं मत लगाइए और हाथ उसके बाद तुरंत धो लीजिए, because जहाँ जहाँ पर लगेगा अनवांटेड हेयर ग्रो हो सकता है। अनवांटेड hair growth मीन्स जैसे आपके यहाँ पर ये वेलस हेयर है, ज़्यादा दिख नहीं रहा है, आप यहाँ पर अगर अप्लाई करेंगे तो क्या होगा, यहाँ का हेयर थोड़ा सा थिक और लॉन्ग होगा, डार्क होगा, जिससे लगेगा कि यहाँ पर हेयर बहुत घने है, राइट। तो ऐसा ये Peppermint Oil लगाने से क्यों नहीं होता है? Peppermint Oil तो आप पूरे बॉडी में मसाज के वक्त, जॉइंट पेन कहीं पर भी जहाँ पर भी यूसेज है लगाते, तो वहाँ पर हेयर ग्रो क्यों नहीं होता है, वहाँ पर हेयर थिक क्यों नहीं होता है? अब ऐसा तो नहीं कि Peppermint Oil के आंखें उसको पता चल रहा है कि भाई सिर पे लगाया तो वहां पर ग्रो करवाऊंगा, बाकी जगह का लगाया तो नहीं यहाँ पर ग्रो नहीं करवाऊंगा, ऐसा कुछ है क्या? नहीं है ना। तो फिर आप ये लॉजिकली सोचिए, तो यहाँ से भी ये प्रूफ होता है कि Peppermint Oil ये सब चीज़ों में, hair growth में या फिर जेनेटिक hair loss में, ये सब में काम नहीं करता है। अब लास्ट पॉइंट ऑफ डिस्कशन है, जहां पर आपको वन परसेंट लोग मिलेंगे, सौ में से एक लोग मिलेंगे जो ये बोलेंगे भाई ये बकवास कर रहे हैं, सब छोड़ो, मैंने खुद यूज किया है और मेरा hair fall कंट्रोल हुआ है। तो अब मैं आपको बताता हूँ कि उनको किस बेस पे क्या काम हुआ है जो उनको नहीं पता है। तो फ्रेंड्स, हम ये जो नुस्खा, जितने भी होम रेमेडीज है, कब ट्राई करते हैं? जब हमें कुछ प्रॉब्लम हो, राइट, तब सॉल्यूशन ढूंढने के लिए सबसे पहले होम रेमेडीज ही देखते हैं। अब हर किसी को हर साल देखिए एक बार एक सीजन आता है, एक या दो बार, जब आपको बहुत ज़्यादा hair fall होगा, बहुत ज़्यादा हेयर शेड होता है, राइट, तो वो टाइम पे हम घबरा जाते हैं। अब ये जो हेयर शेड है वो एब्सोल्युटली नॉर्मल है, जैसे पत्ते गिरते हैं, हर साल पतझड़ आता है, वैसे हमारे साथ भी होता है, हेयर शेड होता है। हेयर का एक एज साइकिल है, दो से छह साल, anagen, catagen, telogen. Telogen phase में आने के बाद हेयर गिरता है, उसके जगह वापस नए हेयर आता है। इसीलिए कुछ लोग जो बोलते हैं ना कि आठ दस साल से मेरे हेयर गिर रहे हैं, डेली पचास सौ गिरते रहते हैं, लेकिन फिर भी ये बोलेंगे मेरा गंजापन नहीं आया, बिकॉज वो हेयर गिरते हैं और वापस ऑटोमेटिकली आते रहते हैं। तो जिन लोगों को पता नहीं, उनको लगता है कि hair fall हो रहा है दोबारा नहीं आएगा, तो वो घबरा जाते हैं, कुछ भी नुस्खे अपनाते हैं, जो भी एक्स वाई नुस्खे हो उसमें से एक Peppermint Oil का भी एक नुस्खा है मान के चलिए, लगाते हैं और hair fall कंट्रोल हो जाता है। तो उनको क्या लगता है ये चमत्कार, ये जो नुस्खे के वजह से हुआ है, कंट्रोल हुआ, जबकि क्या अगर वो कुछ भी नहीं लगाते फिर भी एक डेढ़ महीने में ऑटोमेटिकली वो हेयर शेड कंट्रोल हो जाता, बिकॉज हर साल वो आपका आएगा एक बार। तो फ्रेंड्स मेरा आपसे एक ही रिक्वेस्ट है कि अगर आपका स्टेज वन है जहां पर आपके हेयर गिर रहा है, लग रहा है कि पहले के मुकाबले वॉल्यूम कम हो रहा है लेकिन अभी भी गंजापन नहीं दिख रहा है, तो उसको आप नेचुरली ठीक कर सकते हैं। आप नेचुरली ब्लड सर्कुलेशन करवा सकते हैं, जैसे कि बालायाम है, शीर्षासन है, सर्वांगासन है, योग एक्सरसाइज कीजिए, डाइट सही रखिए, प्रॉपर टाइम से सोना, प्रॉपर टाइम से उठना, पानी प्रॉपर पीना, ये सब आप बेसिक लाइफ स्टाइल को मेंटेन कीजिए, आपका गंजापन नहीं आएगा। बीच बीच में जो शेड होता रहता है वो होता रहेगा, उसको कोई रोक नहीं सकता, लेकिन उससे घबराना नहीं, आपका गंजापन नहीं आएगा। और अगर आपका ऑलरेडी गंजापन दिखना स्टार्ट हो गया तो प्लीज़ ये सब नुस्खे पे मत जाइए, आपके डर्मेटोलॉजिस्ट के पास जाइए, नियरेस्ट डर्मेटोलॉजिस्ट जो भी आपको गाइड करे, चाहे वो minoxidil, फिनेस्ट्राइड, पीआरपी जो भी सेशन बताए वो आप प्रॉपरली ट्रीटमेंट लीजिए, आप अपने हेयर को बचा सकते हैं। ऐसा ना हो कि आप ये फालतू के नुस्खे में पैसा और समय बर्बाद करें और आपका फॉलिकल एकदम श्रिंक हो जाए और लास्ट में फिर कोई भी ट्रीटमेंट काम ना करे, सिर्फ ट्रांसप्लांट का ऑप्शन रह जाए। तो वो नौबत तक मत जाइए, ये फालतू जो इलॉजिकल बात है उस पर मत जाइए। आई होप ये वीडियो बहुत ही इन्फॉर्मेटिव है, बहुत ही हेल्पफुल है। स्टिल अगर आपके मन में कोई सवाल, कोई सजेशन, कोई आर्ग्यूमेंट, कोई डाउट जो भी है, आप यहाँ पर कमेंट कर सकते हैं। आप अगर मुझे पर्सनली मैसेज करना चाहते हैं तो आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी मैसेज कर सकते हैं। तो मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में कुछ और नए Genuine Tips के साथ। धन्यवाद।